Assalamualaikum, Welcome to GFX Mentor, मैं आपका टीचर इम्रान और आज एक और After Effects की क्लास लेकर आगया हूँ, यह भी थोड़ी सी basic वाली ही है, एक दो classes के बाद थोड़ा सा intermediate level definitely start करेंगे, आज की क्लास में हम देखेंगे precomp, याने precompose, याने composition के अंदर, composition याने nested composition और उसके फाइदे क्या है, क Alright, welcome back, so first of all, यहां पर अगर आप देखें तो यह वही वाली हमारी animation है, जो हमने parenting वाली class में देखे थी, अगर आप लोगों ने एक लास नहीं देखी तो उपर, टॉप पर लिंक आरहा है, उस पर क्लिक करें, और यह वाली class जाके जरूर देखिएगा, so, मैं चाह रहा यह जो मेरी animation है, इसमें बहुत सारी layers है, और यह तमाम layers को मैं चाह रहा हूँ, merge कर दूँ, एक layer में, ना obviously, यहां पर merge का system ऐसा तो नहीं, जैसे के हम raster images को Photoshop में merge कर देते हैं, but we can make a composition out of it, और वो किस तरह से, क्या है, दो तरीके, number one, कि मैं यहां से new composition लों, और यह यह वाल numbers वाली composition है, यह वाली, इसको मैं drag and drop कर लूँ, उस नई composition में, बट यह थोड़ा सा लंबा procedure है, now, ज्यादर बेतर यह रहेगा कि आप simply वो तमाम layers select कर लें, जिनको merge करना है, now, याद रखिए कि यह merge, वैसे merge नहीं होगा कि यह एक ही layer physically बन जाएगी, बट यह बजाहर देख सारी कर लें, और control के साथ आप इस वाली पर क्लिक करें, तो यह deselect हो जाएगी, मैं यह अलग से composition में नहीं लाना चाहरा हूँ, मैं बस यह अपने, जो flowers हैं, इनको एक अलग से layer पे लाना चाहरा हूँ, यानि एक अलग से composition में डालना चाहरा हूँ, सभी है, so, simple सा तरीकर य यह भी हो सकता है, कि आप simply एक पर क्लिक करें, और shift दबा करके टॉप वाली पर क्लिक कर लें, या टॉप पर क्लिक करें, और shift दबा के नीच वाली पर क्लिक कर लें, तमाम तर लेर सेलेक्ट हो जाएगी, नो इन सब को select करने के बाद, आपने जाना है layer के menu में, और यहां से pre-compose का एक option दिया हुए, याने control shift C, अगर आप यहां से click कर लें, तब भी हो जाएगा, दूसरा तरीकार होई shortcut, control shift C, अगर मैं प्रेस करता हूँ, ये सारी एक new composition में आना शुरू हो जाएगी, but for that, याद रहे हैं कि इसका नाम change कर ली जाएगा, वरना pre-comp 1, pre-comp 2, इस तरह ये आप लोगों को याद रहे है कि इसमें है गया, right, and यहां पर आपके पास एक option आरा, move all attributes, इस पर रहने दीजेगा, and okay करें, अगर आप इस पर check लगाएंगे, तो ये new composition आपको open करके देदेगा, but right now, हमें इसको open नहीं करना, तो मैं simply इसको okay कर रहा हूँ, यहां से, that's it अब यह flowers comp, आपके पास एक new composition त्यार हो गई, right, and it will act like one layer, और इसको आप जहां पर भी move करके रखना चाहें, रख सकते हैं, सारी animation इसी के अंदर हो रही है, जेके मैंने space bar press किया, and see this, अब इसका फायदा क्या है, फायदा यह है, कि आप multiple copies ले सकते हैं, control D से, आप layer duplicate कर सकते हैं, साहिए, आप इसको बड़ा करना चाहें, बड़ा कर सकते हैं, but now, एक छोटा सा मसला, remember, हमने, मैंने आप लोगों को बताया था, कि vector layers को, अगर आप scale up, scale down करते हैं, तो वो खराब हो जाती हैं, वैसे तो यह वाली जो तमाम layers हैं, इनको हमने, यहां से यह वाला button click किया होता है, था कि यह रास्टराइज ना हो, बट चुंकि यह अब एक pre-comp है, यह अलग से composition है, तो यह इसके chances हैं, कि यह pixelate होगी, see this, यह pixelate हो रही है, so यहां से collapse transformation, यानि वो ही वाला button जो कि vector के लिए use होता है, वो आप यहां पे click कर दें, and that's it, आपकी अब यह चीज pixelate नही होगी, हाँ, बाराल यह आपको जो blur देख रहा है, यह because of motion blur है, जो के हमने उस composition में apply किया हुआ, so अगर मैं इसको off कर दूँ तो you will see के यह sharp आ रहा है, ठीक है, so इसको on रेने देते है, and that's it, अब इसको scale खेर इतना बड़ा तो नहीं करना था मुझे, मैं इसको थोड़ा सा देखें, and that's it, of course, यह थोड़ा सा heavy होता जा रहा है, and जब यह final render होता है, तब यह बिल्कल सही preview दे रहा होता है, now इसी चीज़ को हम एक दूसरी चीज़ में भी apply कर के देख सकते है, for example, मैंने pixabay से जाकर के यह एक truck की image डाउलोड की है, याद रहा है, इसका link मैं नीचे description में दे रहा हूं, और यहां से मैंने vector graphic download की है, आप raster भी कर सकते हैं, up to you, but मैं देख रहा हूं कि इसमें कुछ background मौझूद है, जिसको हटाने के लिए हमें vector graphics की जरह होते, इसको मैंने download कर लिया है, और मैंने simply इसको illustrator में open कर लिया है, now initially, this is a group, so मैं इसको ungroup कर रहा हूं, और let's see, if I can remove this background, yes, और ये वाली जो नीचे shadows आ रहे हैं, ये भी मैं हटाना चाह रहा हूं, और इसको मैंने delete कर दिया, ठीक है, now अगर आप देखें तो ये wheels इसके already अलहदा से हैं मौझूद, तो मैं एकामी कर रहा हूं कि इसको मैं यहां से cut कर रहा हूं, controls x, ठीक है, and layers का new layer पे जाकर के control F प्रेस कर रहा हूं, याद रखिए का control F से paste and place होता है, exactly उसी जगा पर paste होगा, but of course मुझे इनको wheels को भी अलहदा layers पर ही रखना है, तो मैंने इसको मजीद cut किया, और यहां से control F कर लिया, तो अब ये अलहदा layer पर है, ये अलहदा layer पर है, और ये एक कर ले, क्योंकि ये अलग-अलग है, इलस्ट्रेटर के लिए खाली, after effects में कोई फार्क नहीं पढ़ाएगा, now, इसको मैंने save as, and let's say desktop पर मैं truck के नाम से save कर रहा हूं, but svg save मत कीजिएगा, मैं इसको AI file में save कर रहा हूं, ताकि illustrator इसको easily, sorry, after effects, इसको easily import कर सके, ठीक हो गया, now, let's go to after effects, और import कर लें, अपना ही truck, desktop पे, आहा, कहां गया, ये रहा, truck, और मैं as footage नहीं, as a composition, retain layer sizes, ठीक है, import करें, आपके पास ये truck की composition आ गए, ना देखें, अब इसमें, सिलसला कुछ ये है के, मैंने जब इंपोर्ट किया, तो इसका size कुछ different सा, था, right, and इसको आप ये कर लो, के, अपनी composition size को जरा चेक कर लो, क्या है, it's quite different, मैं इसको यहां से, HDTV, यहांने 1920 by 1080 रक रहाँ, इसको okay कर ले, alright, that's it, just for the sake, के हम इसको देख सके, let's add a background, like मैं solid ले रहा हूँ, और composition का साही से, let's go for, I don't know, light blue, maybe, yes, इसको मैंने ये blue ले लिया, और इसको मैं पीछे रहा हूँ, and lock, now, मैं ये चाह रहा हूँ, के ये truck हमारा चलता हुआ है, but before that, मुझे ये करना है, के ये जो wheels है, इसके घूम रहे हो, and of course, आगे की तरफ घूम रहे हो, तो, चुँके truck हमारा left side पर है, so, जरा ये चेक करें, के इसकी कान सी rotation हमें करनी होगी, तो, yes, इसकी composition हमें माइनस में rotation करनी होगी, right, all right, and इस वक हमारी जो composition है, ये तकरीबन five minutes की हो बाप रहे, बहुत जादा है, इसको मैं zero कर रहा हूँ, और, oh, इसलिए के मैंने last time कोई ली थी five minutes की, but, yes, मैं इसको स्रिफ 10 seconds तक रख रहा हूँ, okay, and that's it, so, ये 10 seconds की हमारी composition हो गई हमारी, और, मैं इन दोनु वील्स को rotate करना चाहूँगा, so, yes, मैंने एक को यहां से यहां तक, तकरीबन minus five rounds, and let's see, क्या speed है, and that's it, now, अगर इसको आप थोड़ा सा और fast कर लें, तो जाद़ बेतर है, this is too slow, minus 10 कर ले, and, अब दरह चेक कर रहे, yes, this is good, and, yes, साथ ही साथ, आप motion blur भी on कर लें, ठीक है, that's it, and, yep, इसको भी मैं similar animation देना चाहूँगा, so, इसमें भी मैंने rotation दे, और, इसमें भी मैं minus 10, that's it, so, yes, यह अब हमारा truck के wheels तो चलना शुरू हो चुके हैं, which is quite easy, right, बहुत असान था, अब मैं यह चाह रहा हूँ कि यह पूरा truck एक हो जाए, क्योंकि अगर मैं, वैसे तो हम इस truck की body को parent कर सकते हैं, यह भी हो सकता है कि आप इनको parent कर लें, like this, and, like this, so, अब अगर मैं अपने truck को खाली animate करूँ, for example, इसकी मैं position on कर रहा हूँ, और, oops, sorry, start say, तक्रेबन एक second में यह हमारे सामने से गुजर के चला जाएगा, that's it work area में अपना इतना ही कर रहा हूँ, and, that's it, बहुत थेजर यार बहुत ज्याद थेजर, and, yes, यह इसमें भी हमारे motion blur on करने तो हमें, तक्व, that's it, this is quite good, and yes, अब फाइदा क्या है कि यार इस पूरी ऐनिमेशन को, आप चाहें तो यहां से ऐनिमेशन खत्म कर दें, right? इसको फाइदा ही होगा कि यार, हम इनको अगर pre-comp कर लें, तो हमें बार बार ये चीजिज़ें की टेशन नहीं होगी, कि हम कहां क्लिक कर रहा है किस लेयर को मूफ करना अभी आपका ट्रक जो है इसका कंटेनुसली वील्स घूम ही रहे हैं चाहिए एक जगह रहा है चाहिए कुछ रहा है और इन तीनों को सेलेक्ट करके आप प्री कॉम कर लें कंट्रोल शिफ्ट सी और इसका नाम मैंने रख दि है ना लेट्स एड बैग्राउंड सो इसके लिए भी मैंने एक लैंड्सकेप डाउलोड किया हुआ है और इसको मैं सेफ कर रहा हूं तक करीबन डेस्टोप पे एंड लैंड के नाम से और स्वीजी के वजाए फिर से मैं इसको AI फाइल से कर रहा हूं बदियस आपकोर्स इ नाम से मैंने से इसको मैंने इंपोर्ट किया इसको एसको एस कॉमपोजिशन करने की जरूरत नहीं है क्योंकि यह सिर्फ हम एक बैग्राउंड के तौर पे यूज़ करना चाह रहा है और यह जो हमारा ट्रॉक है इसको हम उठा करके हैं यहां ला रहा हुआ ठीक है थोड़ लेयर है इसकी पॉजिशन हम सिंप्ली एनिमेट करेंगे और तकरीबन तीन सेकंड्स में यह बलके एक काम करते हैं इसको थोड़ा सा बढ़ा देते हैं चार सेकंड्स में यह ट्रॉक हमारा यूंबार निकल जाएगा ठीक है तो पीछे जो लैंड्सके पर चूंकि आप बड़ा सा है इसको भी हम पहुच स्लो पहुच बहुच लोग अनिमेट करेंगे आपके पास प्रीकॉंप का एक फायदा यह हुआ कि आपकी जो यह जो यह ट्रॉक है यह अलहदा से आपके पास एक लियर पर मौझूद है और आप जब चाहें इसको यूज कर सकते हैं एनिमेशन के तौर पे येस आप लोगों को प्रीकॉंप समझ में आई होगी देखें मैं हमेशा से एक छोटी सी चीज समझाने के लिए थोड़ा सा कुछ डिजाइन वाइज कुछ इमेजेज वगरा डाउनलोड करकर के यूज कर रहोता हूँ ताके आप लोगों को मैं आपनों को भी सजेस्ट करूंगा कि अगर आप कोई चीज प्रैक्टिस के लिए बना रहें मेक इट बीटिफुल कुछ खुबसूरत सा बनाए आपका खुद इंट्रस्ट और बढ़ेगा आपको इसमें खुबसूरती लाने में और मज़ा आएगा तो ये जो इमेजेस स्थचिज़ करें और में में और आपका खुद इंटार सुबसूरती लाने में और में और में में खुद़नें हैं